मित्रों, ज्ञान दर्शन वन औषध यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत है। मित्रों, आज हम आपको पालक के साग खाने के बारे में जानकारी दूंगा। पालक को स्पाइनेच के नाम से अंग्रेजी में जाना जाता है। पालक में सुपर फूड होता है। इसमें तमाम चीज़ें होती हैं। कोलेस्ट्रॉल फ्री होता है, फैट का लेवल कम होता है, फाइबर होता है, सोडियम का लेवल कम होता है। साथ साथ इसमें इंडिजिबल कंपोनेंट होते हैं जो बहुत पावरफुल होते हैं। कैल्शियम बहुत अधिक मात्रा में होता है, पोटेशियम बहुत अधिक मात्रा में होता है, आयरन जो खून की कमी को पूरा करता है यह भी इसमें मौजूद होता है। साथ में इसमें मैग्नीशियम होता है और इसमें विटामिन के पाया जाता है जो खून के बहाव को रोकने में मददगार कर है। Vitamin B six folic acid प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। विटामिन सी, विटामिन ई, ये सारी चीज़ें बहुत अधिक मात्रा में पालक में पाई जाती हैं जो पालक में सुपर फूड बनाती हैं। बात हम करते हैं कि पालक किन किन बीमारियों में खाएं तो सबसे पहला फ़ायदा होता है कि यह खून को बढ़ाने में मददगार है, एनीमिया को दूर करता है पालक। पालक में फोलिक एसिड अधिक मात्रा में पाया जाता है जो गर्भवती माताओं बहनों में रामबाण का कार्य करती है। पालक सेवन से माताओं बहनों में गर्भावस्था के दौरान बहुत लाभप्रद माना गया है। यह गर्भ में पल रहे शिशु को बहुत फायदेमंद है। पालक में कैल्शियम बहुत अधिक मात्रा में पाया जाता है जो हड्डियों को मजबूत बनाता है। पालक में विटामिन ई अधिक मात्रा में पाया जाता है जो आँखों की बीमारी, मोतियाबिंद आदि रोगों से बचाव करता है। पालक में विटामिन सी पाया जाता है जो एंटी इन्फ्लामेटरी गुणों से भरपूर होता है, जो सूजन व खून के गुणों को मजबूत बनाता है। यह विटामिन के बहुत ही लाभदायक है जो खून के गुणों को मजबूत बनाता है। पालक में एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं जो इम्यूनिटी बूस्ट करने का कार्य करता है, रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाता है। इसमें फोलिक एसिड और विटामिन सी भरपूर मात्रा में पाया जाता है, जो बालों को झड़ने से बचाव करता है। बालों की समस्या में पालक खाने से बहुत लाभ है और लाभ माना गया है। और पालक के सेवन से स्किन संबंधी रोग, चेहरे के दाग धब्बे, झुर्रियाँ भी ठीक हो जाते हैं और उनमें लाभ पाया गया है। साथ साथ इसमें फाइबर की मात्रा अधिक होती है, जो ब्लड प्रेशर में लाभदायक मानी गई है। ब्लड प्रेशर में पालक का सेवन करें और हार्ट के रोगियों के लिए लाभदायक है। आप एक दिन में दो कटोरी पालक का सेवन कर सकते हैं। ज़्यादा पालक आयरन की मात्रा अधिक होती है, इसलिए इसका ज़्यादा सेवन करने से पालक खाने से आपको अपच, गैस, दस्त की समस्या हो सकती है। पालक का ज़्यादा सेवन करने से गुर्दे, पेशाब संबंधी समस्या हो सकती है। कुछ लोगों को एलर्जी हो सकती है। पालक सब्जी, पकौड़ी, पालक पनीर, पालक का जूस भी सेवन कर सकते हैं। पालक को दाल में भी पकाकर खा सकते हैं। पालक का जूस हार्ट व शुगर के मरीजों के लिए बहुत लाभदायक माना गया है। मॉर्निंग वॉक के बाद जूस का सेवन करें। मित्रों, वीडियो में आप आए हैं तो हमारे वीडियो को पसंद करते हैं तो एक लाइक अवश्य करें। आपके लाइक करने से हमारा मनोबल बढ़ जाएगा और आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियो बनाने का मन करेगा। मित्रों, आज हमने आपको पालक खाने के फ़ायदे के बारे में जानकारी दी है। मित्रों समय समय पर ज्ञान दर्शन वन औषधि यूट्यूब चैनल के द्वारा जो भी हमें औषधीय जानकारी प्राप्त होती रहेगी, हम आप तक अपने विचार साझा करने का प्रयास करते रहेंगे। मित्रों, आज हमने आपको पालक के साग, पालक के जूस, पालक की सब्जी खाने के फ़ायदे के बारे में जानकारी दी है। मित्रों, यह पालक आपको आसानी से आप अपने बाग में, बागवानी में, घर के आसपास उगा कर खा सकते हैं। पालक आपको आसानी से बाज़ार में उपलब्ध हो जाती है, इसको आप लेकर भी खा सकते हैं। मित्रों, हमारे वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पुश करें, ताकि आपको हमारे द्वारा दी जा रही औषधीय जानकारी आसानी से प्राप्त हो। और मित्रों, आज हमने आपको पालक के साग खाने के बारे में जानकारी दी है। यह पालक जो हम आपको दिखला रहे हैं, यह देसी पालक है। पालक दो प्रकार की होती है, एक चौड़ी पत्ती वाली, एक नुकीली पत्ती वाली। नुकीली पत्ती वाली पालक बहुत ही फ़ायदेमंद, बहुत ही लाभदायक है। मित्रों, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो एक लाइक बनती है, एक लाइक अवश्य करें। मित्रों, आज के वीडियो में इतना ही, मिलेंगे अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। मिलेंगे अगले वीडियो में। धन्यवाद।